Hello Dosto, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Fantasy Expert में। अफगानिस्तान वर्सेस श्रीलंका के बीच ये एशिया कप का 6th match है और इस मैच में डायरेक्ट ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनाने वाले हैं और हर एक टीम कॉम्बिनेशन में ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी यूज करके दिखाऊंगा, क्योंकि पिछले मैच में जिस तरह से पांच ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दिया था, पांचों का काफ़ी लो सिलेक्शन था और वो प्लेयर अच्छा परफॉर्म कर गए। यही वजह है कि ग्रैंड लीग में अपने सारे मेंबर का अच्छा रैंक आया था, जबकि स्मॉल लीग में एक भी कॉन्टेस्ट कोई भी नहीं हारा होगा, पूरा जैकपॉट मैच था। तो इस मैच में भी आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग को जैकपॉट बनाना चाहते हो तो इसमें कई सारी लोग गलतियां करेंगे, जैसे कि राशिद खान, थिस्काना, मुजीबुर रहमान, मोहम्मद नाबी जैसे प्लेयर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। जबकि ये मैच फिर से गद्दाफी क्रिकेट ग्राउंड कराची में मैच होने वाला है और यहाँ पे बैटिंग अच्छा खासा हो जाता है, तो इसलिए आज के मैच में पिच रिपोर्ट के साथ फिर से ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दूंगा जिनका परफॉर्म आने वाला है और लोग इग्नोर करेंगे, जिनका सिलेक्शन काफ़ी लो रहेगा। तो आप ग्रैंड लीग की टीम को रैंक करा सकते हो। साथ में दोनों टीम के एक एक प्लेयर का रिसेंट परफॉर्मेंस, वेन्यू परफॉर्मेंस और पिच रिपोर्ट के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन का सीन क्लियर कर दूंगा, जिसकी मदद से आप ग्रैंड लीग की टीम को रैंक करा सकते हो। साथ में स्मॉल लीग को जैकपॉट आसानी से बनाकर अच्छे खासे अमाउंट को विन करना चाहते हो तो वीडियो को शुरू से अंत तक देख लेना बिना स्किप किए, और वीडियो को लाइक करने के साथ जो लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करना, जहां टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट आते हैं वो बताया जाता है। साथ में ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलती है, तो टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पिच रिपोर्ट की बात कर लेते हैं। गद्दाफी क्रिकेट ग्राउंड कराची में मैच होने वाला है और ये ग्राउंड बैटिंग सपोर्ट पिच है, बैटिंग अच्छा खासा हो जाता है। आपने देखा पिछले मैच में बांग्लादेश जैसी टीम पहले बैटिंग करके 334 रन मार दिए, वो भी पाँच विकेट पर, और अफगानिस्तान के ही खिलाफ। तो अफगानिस्तान की तरफ से काफ़ी तगड़े बॉलर हैं, फिर भी बैटिंग करके काफ़ी तगड़े रन बना दिए। तो इसलिए आपको लास्ट के कुछ मैच का रिकॉर्ड इस ग्राउंड का देखना है, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हमें कब कौन से कंडीशन में किस टीम से ज़्यादा बॉलर को पिक करनी चाहिए। इस ग्राउंड के ऑल ओवर मैच की बात करें, चौंसठ मैच खेले गए हैं ओडीआई के, जबकि फर्स्ट बैटिंग करने वाले तैंतीस और सेकेंड बैटिंग करने वाले तीस मैच को विन किए हैं। तो वैसे फर्स्ट और सेकेंड में उतना ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन रिसेंट का जो हाल है, जो टीम पहले बैटिंग करते हैं वो एक बड़ा स्कोर टारगेट दे देते हैं, तो इसलिए कोई भी टीम टॉस जीतेंगे तो पहले बैटिंग करना पसंद करेंगे। जबकि स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो बिलो 211 बार बने हैं, 200 से 250 उन्नीस बार और 250 से 322 बार और 300 प्लस 12 बार। तो यहाँ पे जनरली देख रहे हो कि काफ़ी तगड़ा बैटिंग हो रहा है, पिछले मैच में भी 300 प्लस रन बना है। तो, तो देख लेते हैं लास्ट के कुछ मैच का इस ग्राउंड का रिकॉर्ड। तो यहाँ पे लास्ट मैच जो बांग्लादेश खेले हैं, पाँच विकेट पर तीन रन बनाए थे, जबकि अफगानिस्तान चेस करने में 245 पे पूरी टीम ऑल आउट हो गए थे। यहाँ पे पेसर को फर्स्ट इनिंग में एक विकेट मिला था, जबकि सेकेंड में नौ विकेट और स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में एक विकेट, सेकेंड में एक विकेट। तो यहाँ पे स्पिनर को उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं है, यहाँ पे पेसर को ही विकेट मिल रहा है और बैटिंग काफ़ी तगड़ी हो रही है। जबकि उससे पहले ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच मैच हुआ है तो ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करके 210 रन ही बना पाए थे, पूरी टीम ऑल आउट हो गए। पाकिस्तान चेस करने में यहाँ पे 214 रन मार दिए सिर्फ एक विकेट पर। यहाँ पे पेसर को फर्स्ट इनिंग में आठ विकेट मिला था, सेकेंड में एक विकेट, जबकि स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट मिला था, सेकेंड में कोई विकेट नहीं मिला था। उससे पहले एक मैच हुआ है, ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करके 348 रन मारे थे सात विकेट पर, पाकिस्तान चेस कर लिए थे, साढ़े तीन सौ रन बना दिए थे चार विकेट पर। यहाँ पे भी पेसर को ही ज़्यादा विकेट मिला है। उससे पहले ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच मैच हुआ है, इस मैच को लॉस कर गए थे पाकिस्तान, यहाँ पे 313 रन बना था। तो यहाँ पे जनरली देख रहे हो कि 300 प्लस रन बन जाते हैं। वैसे अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करते हैं तो फिर 300 प्लस का उम्मीद कर सकते हो। वैसे अफगानिस्तान की तरफ से जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं वो चल जाते हैं तो क्रॉस कर सकते हैं, जबकि स्पिनर को उतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं है, इसका ज़रूर ध्यान देना। इसलिए मैं स्टार्टिंग में ही बोल दिया हूँ कि आप ज़्यादातर स्पिनर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क नहीं लेना। इन दोनों टीम के बीच हेड टू हेड की बात करें तो टोटल 10 मैच खेले गए हैं, जिसमें 6 मैच श्रीलंका और 3 मैच अफगानिस्तान विन किए हैं, एक मैच का नो रिजल्ट रहा है। जबकि रिसेंट की बात करें तो लगातार श्रीलंका एक भी मैच हार ही नहीं रहे हैं, लगातार विन करके आ रहे हैं। और लास्ट के दो ईयर की बात करें तो लास्ट के जो दो साल में पाँच मैच खेला गया है, ये मान लो ये 2023 में जो इसी साल मैच खेला गया है तीन मैच, तीन मैच में दो मैच को श्रीलंका ही विन किए हैं। मतलब कि लास्ट के पाँच मैच में सिर्फ एक मैच को अफगानिस्तान विन किए हैं और श्रीलंका चार मैच को। जबकि अदर टीम की भी बात करें तो लगातार पाँच में सिर्फ एक मैच को ही विन किए हैं अफगानिस्तान, जबकि श्रीलंका की टीम काफ़ी फॉर्म में है, एक भी मैच अभी तक लॉस नहीं किए हैं जो लास्ट में खेले गए हैं। जबकि इन दोनों के बीच जो रिसेंट में कुछ मैच खेले गए हैं उसका आप रिकॉर्ड देख लो, जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितने रन बनाते हैं और कितने विकेट गिरते हैं। तो देखो लास्ट वाला जो इस साल तीन मैच खेले गए हैं, तो ये जो लास्ट वाला मैच हुआ है 216 रन मारे थे अफगानिस्तान पहले बैटिंग करके, पूरी टीम ऑल आउट हो गए, श्रीलंका सिर्फ एक विकेट पर चेस कर लिए थे। उससे पहले भी देखोगे श्रीलंका एक बड़ा स्कोर बनाए थे 323 का, जो कि छः विकेट पर, यहाँ पे भी चेस करने में पूरी टीम ऑल आउट हो गए। उससे पहले देखोगे तो यहाँ पे इस मैच को लॉस किए हैं श्रीलंका, इस मैच को एक बड़ा स्कोर समझ सकते हो कि चेस कर लिए थे। उससे पहले भी श्रीलंका के खिलाफ एक बड़ा स्कोर खड़ा किए थे 313 का आठ विकेट पर, यहाँ पे भी श्रीलंका एक बड़ा स्कोर को चेस कर लिए थे। उससे पहले भी देखोगे तो यहाँ पे मैच वन हो गया था, लेकिन ठीक ठाक रन बना दिए थे, पूरी टीम ऑल आउट हो गए। तो जनरली देख रहे हो कि इनकी टीम अफ़गानिस्तान की ही टीम ज़्यादातर ऑल आउट होते हैं, इसका ध्यान रखना। और श्रीलंका का एक विकेट, छः विकेट, दस विकेट, छः विकेट। यहाँ पे अगर दोनों टीम का कंपेयर देखोगे तो श्रीलंका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। वैसे बैटिंग लाइनअप अफ़गानिस्तान की तरफ से भी है, कुछ प्लेयर चल जाते हैं तो कुछ कहा नहीं जा सकता है। जी अफगानिस्तान के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें तो जो पिछले मैच में खेले हैं वही प्लेइंग इलेवन इस मैच में भी खेलने वाले हैं। तो गुरबाज के साथ जडरन ओपनिंग करेंगे, दोनों राइट हैंडर बैट्समैन हैं, जबकि अगले प्लेयर आर शाह है जो कि राइट हैंडर बैट्समैन है, शहीदी है लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है, जडरन है जो कि लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है, मोहम्मद नबी राइट हैंडर बैट्समैन है, जबकि right arm off break bowler है। यहाँ पे फास्ट लिखा गया है, ये ऑफ ब्रेक बॉलर है। जब अगले प्लेयर जी गैब है जो कि राइट हैंडर बैट्समैन है और मीडियम पेस बॉल करते हैं। करीम जन्नत है, ये भी राइट हैंडर बैट्समैन है और right hander medium pace bowling करते हैं। अगले अगले प्लेयर राशिद खान है, लेफ्ट हैंडर बॉलर है, जबकि गुगली बॉल करते हैं और इसका कंडीशन ही ये किसी भी ग्राउंड पे विकेट निकाल लेते हैं, विकेट निकालने में काफ़ी सक्षम है, लेकिन इसका कंडीशन जरूर समझ लेना, ये नहीं कि आंख बंद करके आए और कैप्टन वाइस कैप्टन बना लिए तो आपका लॉस लग सकता है। जबकि अगले प्लेयर फारूकी हैं, ये भी लेफ्ट हैंडर बॉलर हैं, जबकि पेसर बॉलर हैं, अच्छे बॉलिंग करते हैं और ये भी कंसिस्टेंट है, जबकि मुजीबुर रहमान ऑफ ब्रेक बॉलर हैं। तो ये इनके पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है। जबकि इनके प्लेयर का रिसेंट परफॉर्म देखोगे तो वहां से आप डिसाइड भी कर सकते हो कि आप किस किस प्लेयर को ट्राई कर सकते हो अपने स्मॉल लीग की टीम में। अफगानिस्तान के प्लेयर का रिसेंट परफॉर्म देखोगे तो गुरबाज ओपनिंग करेंगे, एक रन, पाँच रन, एक सौ इक्यावन, अठारह, छः, एक सौ पैंतालीस। तो देख रहे हो जनरली पिछले मैच में एक रन मारे थे ये एशिया कप में, जबकि उससे पहले पाकिस्तान के खिलाफ एक मैच में डेढ़ सौ रन मारे थे, जबकि उससे पहले भी एक मैच में एक सौ पैंतालीस रन मार चुके हैं, लेकिन कई सारे मैच में फ्लॉप भी हो गए हैं, तो ये कंसिस्टेंट नहीं है। और आप जनरली देखोगे इनके प्लेयर का कि कोई भी प्लेयर कभी कभी बीच बीच में परफॉर्म बड़ा स्कोर खड़ा कर देते हैं, तो इसलिए इस मैच में ज़रूरी है कि आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन आपको बनानी ही होगी, क्योंकि आप किसी को गारंटी के साथ आप अफगानिस्तान के प्लेयर बैटिंग सेक्शन से आप नहीं ले सकते भरोसे के दम पे। लेकिन आपको मैं कुछ प्लेयर हैं जिनके बारे में बताऊंगा जिसको आप भरोसे पे रख सकते हो। अगले प्लेयर जडरन है, ये भी पिछले मैच में पचहत्तर रन मारे हैं, उससे पहले जीरो पे ही आउट हो गए, उससे पहले अस्सी रन, जीरो रन, एक रन, सौ रन। तो इसका भी देख रहे हो कि बीच बीच में ही आ रहा है और बीच बीच में ये फ्लॉप भी जा रहे हैं। तो जडरन का भी देख लिए। शाह है, शाह है पिछले मैच में तैंतीस रन मारे थे, उससे पहले जितने भी मैच देखोगे पाकिस्तान के खिलाफ एक मैच में एक विकेट निकाले थे, लेकिन उसके बाद कई सारे मैच में फ्लॉप ही जा रहे हैं, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो। अगले प्लेयर शहीदी है, शहीदी भी काफ़ी रिस्पॉन्सिबल प्लेयर है, रिसेंट परफॉर्म से पहले काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, आप ट्राई कर सकते हो। नजीबुल अगले प्लेयर नजीबुल्ला जडरन है, जडरन का भी रिसेंट परफॉर्म देखोगे पूरी तरह से फ्लॉप है, सत्रह रन, दस रन, दस रन, दस रन, दो रन, तो यार कोई भी बड़ा स्कोर नहीं आ रहा है और ओडीआई में दस रन कोई माने नहीं रखता है। जबकि अगले प्लेयर मोहम्मद नाबी है, पिछले मैच में तीन रन मारे थे, कोई विकेट नहीं मिला था, जबकि पाकिस्तान के खिलाफ उनतीस रन और दो विकेट निकाले थे, उससे पहले सात रन दो विकेट, उससे पहले एक विकेट, पच्चीस रन एक विकेट, तो ठीक ठाक है, मतलब बॉलिंग से या बैटिंग से किसी एक तरफ से आपको सपोर्ट दे देंगे या दोनों तरफ से देते हैं तो फिर कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन बनते हैं, लेकिन उसका कंडीशन रहेगा। जबकि अगले प्लेयर गैब है जो कि काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, पिछले मैच में भी सत्रह रन एक विकेट लग लिए हैं, जबकि उससे पहले दो विकेट, उससे पहले एक विकेट, उससे पहले भी बाईस रन तीन विकेट, बीच बीच में एक आध मैच में फ्लॉप भी गए हैं। जबकि करीम जन्नत हैं, पिछले मैच में एक रन मारे थे, उससे पहले नौ रन मारे थे, बाकी इनका कुछ खास है नहीं। अगले प्लेयर राशिद खान है, पिछले मैच में 24 रन ही मारे थे, विकेट नहीं मिला था, जबकि उससे पहले 16 रन एक विकेट जो कि पाकिस्तान से सीरीज हुआ था उसका है, उससे पहले भी पाकिस्तान के खिलाफ एक मैच में फ्लॉप गए थे और एक मैच में दो विकेट निकाले थे, उससे पहले छः रन दो विकेट दो विकेट, तो इस तरह से ये विकेट निकालते हैं। काफ़ी बेहतर प्लेयर हैं, बैटिंग भी अच्छा कर लेते हैं। अफगानिस्तान पहले बैटिंग करते हैं तो आप बैटिंग का उम्मीद कर सकते हो क्योंकि इनकी टीम अक्सर ऑल आउट हो जाती है, तो बैटिंग आ जाएगी, बैटिंग से आपको परफॉर्म दे सकते हैं। फारूकी है, पिछले मैच में इनको भी विकेट नहीं मिला था, एक रन मारे थे, उससे पहले पाकिस्तान के खिलाफ छः रन एक विकेट, फिर एक मैच में तीन विकेट निकाले हैं, एक विकेट दो विकेट तीन विकेट, तो काफ़ी अच्छे परफॉर्मर हैं, काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। पाकिस्तान के खिलाफ भी तीन विकेट निकाल कर आ रहे हैं, एक विकेट एक विकेट, तो ये पाकिस्तान के खिलाफ परफॉर्म है। जबकि मुजीबुर रहमान है, पिछले मैच में चार रन एक एक विकेट निकाले थे, जबकि पाकिस्तान से जो सीरीज हुआ है उसमें चौंसठ रन एक विकेट, उससे पहले भी एक रन मारे हैं, जबकि एक मैच में तीन विकेट निकाले थे। तो आप देख लियो कि इनकी तरफ से सारे प्लेयर का परफॉर्म, जबकि इनकी तरफ से स्मॉल लीग में आप पाँच प्लेयर को ट्राई करना चाहें तो पहले हम बॉलिंग से बात करते हैं तो फारूकी को रखेंगे, साथ में सेफ ऑप्शन हो जाते हैं राशिद खान, क्योंकि बैटिंग भी कर लेते हैं तो इसलिए इनको भी रखने वाले हैं। अगले प्लेयर नहीं मोहम्मद नावी को रखूंगा, जबकि जडरन और गुरबाज ये पांच प्लेयर सेफ रहेंगे और ज़्यादातर लोग इन्हीं को लेकर आएंगे। जबकि मैं आपको जब स्मॉल लीग की टीम बनाऊंगा तो उसमें दिखाऊंगा कि एक से दो प्लेयर यूनिक कर देना है जिसकी मदद से स्मॉल लीग को जैकपॉट बनाया जा सकता है। ज़्यादा रिस्क स्मॉल लीग में नहीं लिया जाता है। श्रीलंका के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें तो पतुन निसंका के साथ करुणा रत्ने ओपनिंग करेंगे और इनका लेफ्टी और राइटी का कॉम्बिनेशन अच्छा है, दोनों अच्छे प्लेयर हैं। जबकि विकेट कीपर में कुशाल मेंडिस मिलेंगे और ये राइट हैंडर बैट्समैन है। समा विक्रमा है, ये भी राइट हैंडर है। चरित्र असलंका है, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है और ऑफ ब्रेक बॉलिंग करते हैं। बॉलिंग से उम्मीद नहीं करना, वैसे इनको बॉलिंग रिसेंट में नहीं कराया जा रहा है। जबकि अगले प्लेयर डीडी सिल्वा है, राइट हैंडर बैट्समैन है, ये भी ऑफ ब्रेक बॉलर है, तो बॉलिंग अगर मिलेगा तो डीडी सिल्वा को ही मिलेगा। और जो अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर बैट्समैन हैं तो डीडी सिल्वा बॉलिंग भी कराने वाले हैं। सानाका है जबकि राइट हैंडर बैट्समैन है और मीडियम पेस बॉलिंग करते हैं। वालेज हैं जो कि काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, लेफ्ट हैंडर बैट्समैन हैं और ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं। तो अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो ये आपको अच्छा काम करके देने वाले हैं। इनको ट्रम्प कार्ड भी बनाऊंगा, जबकि मैं ट्रम्प कार्ड का कंडीशन आगे बताऊंगा और ट्रम्प कार्ड वहीं पे दिखा दूंगा कि आज के मैच का कौन कौन से प्लेयर ट्रम्प कार्ड रहेंगे। जबकि अगले प्लेयर थिस्काना है, ये भी ऑफ ब्रेक बॉलर हैं। रजीता और अगले प्लेयर रजीता और पथिराना दोनों लेफ्ट हैंडर बॉलर हैं, तो इनका परफॉर्म आ सकता है, लेकिन इस मैच में एक प्लेयर आपको चेंज देखने को मिल सकता है। ज़्यादातर चांस है रजीता को इस मैच में बैठा दिया जाए। श्रीलंका के प्लेयर का रिसेंट परफॉर्म देखोगे तो सेम पतुन निसंका जो अफगानिस्तान की तरफ से गुरबाज है उसी तरह है, ये भी बीच बीच में एक बड़ा स्कोर खड़ा करते हैं और अक्सर ये फ्लॉप भी हो जाते हैं। आप रिसेंट का ही देख लो, पिछले मैच में चौदह रन मारे थे, उससे पहले तेईस, एक सौ चार, एक सौ एक, जीरो। तो ये काफ़ी गजब के प्लेयर हैं, लेकिन पहले बैटिंग करते हैं तभी इनको कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई कर सकते हैं, जबकि सेकेंड में उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहते हैं, फिर भी एक बड़े प्लेयर हैं तो स्मॉल लीग के लिए सेफ हो जाते हैं, जबकि कई सारे मैच में शतक भी लगाए हैं तो आप ट्राई कर सकते हो। करुणारत्ने हैं जो कि कंसिस्टेंट प्लेयर है, पिछले मैच में सिर्फ एक रन मारे हैं, उससे पहले तिरासी, तीस, तैंतीस, सात। तो भाई ये गजब के प्लेयर हैं, इस पे लोग ड्रॉप, इस मैच में इसको ड्रॉप करेंगे और इसको मैं ट्रम्प कार्ड बनाने वाला हूं और क्यों बनाऊंगा उसका कंडीशन आगे दिखाऊंगा। अगले प्लेयर कुशाल मेंडिस हैं, कुशाल मेंडिस का भी देखोगे पाँच रन तैंतालीस, चौंतीस, पच्चीस, दस। तो इस मैच में इनको भी लोग इग्नोर करेंगे क्योंकि गुरबाज हैं तो ऑफिशियली है कि लोग उनके साथ ज़्यादा जाएंगे। वैसे ये भी एक बड़े प्लेयर हैं, रिसेंट पर, रिसेंट परफॉर्म उतना सही नहीं है, लेकिन उससे पहले काफ़ी गजब के परफॉर्म कर रहे थे, तो बड़े प्लेयर हैं, कभी भी बड़ा स्कोर कर सकते हैं। समा विक्रमा है जो कि पिछले मैच में चौवन रन मारे हैं, उससे पहले उन्नीस, सत्रह, एक, तो कुछ खास नहीं है, बस लास्ट वाले मैच में मारे हैं। जबकि असलंका हैं, असलंका काफ़ी गजब के प्लेयर हैं। वैसे ये वैसे इनका ओडीआई का उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है नहीं, पिछले मैच में बासठ रन मारे थे, छत्तीस दो, तो ये इनका परफॉर्म है। जबकि डीडी सिल्वा हैं, पिछले मैच में दो रन मारे थे, एक विकेट मिला था, उससे पहले चार run, zero wicket, zero wicket, चौरानवे रन, तेईस रन, तो ठीक ठाक प्लेयर हैं और ऑलराउंडर सेक्शन में काफ़ी सेफ प्लेयर हैं, आप ट्राई कर सकते हो। सनाका है, चौदह रन, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, पाँच रन, एक विकेट, तो भाई सनाका को भी लोग ड्रॉप करेंगे, टीम के कैप्टन हैं और एक विकेट का उम्मीद करते हो तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर ही लेना, क्योंकि ग्रैंड लीग में ऐसा ही होता है कि एक विकेट कोई ऐसा प्लेयर निकाल लेते हैं तो वो अपना ग्रैंड लीग में जगह बना लेते हैं लोग। जबकि अगले प्लेयर वालेज हैं जो कि पिछले मैच में एक विकेट निकाले थे, उससे पहले तीन run, zero wicket, बत्तीस रन, जीरो विकेट और इकतीस रन। तो वैसे तो अभी तक बैटिंग से ठीक ठाक परफॉर्म आ रहा था, इस मैच में आप बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद कर सकते हो क्योंकि ये ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं और अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो विकेट मिल सकती है। अगले प्लेयर थिस्काना है, दो विकेट, तेरह रन, चार विकेट, चार विकेट, चार विकेट, अट्ठाईस रन, तीन विकेट। भाई काफ़ी गजब के प्लेयर हैं, राशिद खान से भी काफ़ी गजब परफॉर्म अभी रिसेंट में दे रहा है और जो श्रीलंका विन कर रहे हैं ना, ये एक तरफा विन करवा रहे हैं क्योंकि थोक में विकेट लेकर चले जाते हैं, कई सारे मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन बने हैं, तो इसीलिए वैसे ये ऑफ ब्रेक बॉलर हैं और अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर बैट्समैन हैं, तो इनको बॉलिंग तो मिलेगी लेकिन विकेट उतना ज़्यादा स्पिनर को नहीं मिलता है, इसको जरूर ध्यान में रखना। अगले प्लेयर रजीता है, इनका जीरो विकेट, एक, एक रन, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तो ठीक ठाक है, एवरेज है। पिछले मैच में जी, पिछले मैच में इनको विकेट नहीं मिला था। अगले प्लेयर पतिराना है, पिछले मैच में चार विकेट झाड़ दिए थे, उससे पहले जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तो ठीक ठाक प्लेयर है। इनकी तरफ से आप स्मॉल लीग में छः प्लेयर लेना चाहें तो बॉलिंग सेक्शन में सबसे पहले बात करेंगे तो थिस्काना और पथिराना, ये दो फिक्स प्लेयर रहेंगे। अगले प्लेयर पतुन निशंका और करुणारत्ने को भी मैं ट्राई करने वाला हूँ, जबकि डीडी सिल्वा रहेंगे, तो पाँच प्लेयर हो गए और आप चाहें तो असलंका को ट्राई कर सकते हैं। तो ये आपके सेफ छः प्लेयर रहेंगे, जनरली लोग यही प्लेयर को लेकर आएंगे। आप सेफ बनाना चाहें तो आप इनको ले सकते हो, बाकी आपको मैं जब टीम बनाऊंगा तो वहाँ पे ही यूनिक करूंगा।
तो आप अब मेन पॉइंट पे आ जाते हैं। तो ये जितने भी प्लेयर हैं सारे फिक्स प्लेयर हैं और ये कहो कि स्मॉल लीग के सारे सेफ प्लेयर हैं, जिनको आप ड्रॉप स्मॉल लीग में नहीं कर सकते हैं, करोगे तो आपको लॉस लग सकती है। जबकि ग्रैंड लीग की बात करें तो ये मेरा ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है आज के मैच का, पतुन निसंका। पहले बैटिंग करते हैं श्रीलंका, तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी जा सकते हो, क्योंकि कई सारे मैच में रिसेंट में ये शतक भी लगाए हैं और एक बड़ा लंबा पारी खेलते हैं। जबकि गैब और रजीता करुणारत्ने ये कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन भी रहेंगे ग्रैंड लीग में थिक्साना के साथ, क्योंकि इनका रिसेंट परफॉर्म देखे हो कि चार विकेट चार विकेट लगातार निकाल रहे हैं। और इस ग्राउंड पे कई सारे पिच है, जिस पिच पे पिछला मैच हुआ है उसमें बैटिंग अच्छा खासा हुआ था, जबकि अगर पिच में चेंजिंग होते हैं, बदलाव होते हैं तो स्पिनर को विकेट मिल सकता है। वैसे दोनों ये दोनों बॉलर ऐसे हैं कि किसी भी पिच पे इनको विकेट मिल जाता है, तो इन दोनों को आप ट्राई कर सकते हो। वैसे राशिद खान बैटिंग भी अच्छा कर लेते हैं, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। अफगानिस्तान पहले बैटिंग करेंगे तो इनकी बैटिंग भी आ जाएगी, वैसे सेकेंड इनिंग में भी आ सकती है, लेकिन पहले बैटिंग करते हैं तो ज़्यादा सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन के रहेंगे, नहीं तो आप पतिराना के साथ जा सकते हैं। वैसे डीडी सिल्वा, जडरन गुरबाज और पतुम निसंका ये चार ऑप्शन स्मॉल लीग के लिए सेफ रहेंगे, जबकि ग्रैंड लीग में आप जो है रोटेट कर सकते हो, जैसे कि नाइब है, रजीता है और मोहम्मद नबी को भी ट्राई कर सकते हो को भी ट्राई कर सकते हो। जबकि DD Silva off break bowler है, तो अफगानिस्तान की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर हैं, इस मैच में ये भी बॉल कराएंगे, तो आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। तो फिलहाल आप इन सभी प्लेयर को रोटेट करके ग्रैंड लीग की टीम बना सकते हैं। टीम की बात करें तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है, गुरबाज के साथ जडरन और पतुम निसंका करुणारत्ने को रखा हूँ, गैब को रखा हूँ, जबकि यहाँ पे मोहम्मद नाबी पे रिस्क लिया हूँ, नाबी को ड्रॉप किया हूँ। आप सेफ जाना चाहें तो यहाँ से कोई एक बॉलर जैसे कि फारूकी हैं उनको ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन फारूकी को इस मैच में मैं ट्रम्प कार्ड के तौर पर ट्राई कर रहा हूं, क्योंकि लोग इग्नोर कर रहे हैं, तो ये ग्रैंड लीग का ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है और इनको इस मैच में विकेट मिलने की ज़्यादा संभावना है। उसी तरह पतिराना, ये देखो दोनों लेफ्ट हैंडर बॉलर हैं, मीडियम पेस बॉल करते हैं और दोनों टीम की तरफ से कई सारे लेफ्ट हैंडर हैं, कई सारे राइट हैंडर बैट्समैन हैं, तो इन दोनों को इस मैच में विकेट मिलने की ज़्यादा संभावना रहेगी, तो इसलिए मैं इनको ट्राई कर रहा हूं और दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊंगा ग्रैंड लीग में। जबकि ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। इस मैच में आप कैप्टन बनाना चाहो तो डीडी सिल्वा को पहले वाइस कैप्टन बना दें, अगर श्रीलंका पहले बैटिंग करते हैं तो पतुम निसंका को कैप्टन बनाकर आप राशिद खान को वाइस कैप्टन बना देना। अगर अफगानिस्तान पहले बैटिंग करते हैं तो आप गुरबाज को वाइस कैप्टन बना के थिक्साना या आप गैब या डीडी सिल्वा को वाइस कैप्टन एक कैप्टन बना सकते हैं। तो फिलहाल अगर फाइनल टीम ज्वाइन करने के लिए बताऊं कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन, तो आप राशिद खान को कैप्टन बना दें और थिस्काना को वाइस कैप्टन। वैसे इस ग्राउंड पे बैटिंग अच्छी होती है, विकेट उतना ज़्यादा नहीं गिरता है, बॉलर सेफ नहीं है कैप्टन वाइस कैप्टन के, तो आप बॉलर इन दोनों को ट्राई कर सकते हो, या ऐसा होगा कि इन दोनों को ट्राई कर सकते हो।
ग्रैंड लीग की बात करें तो दो ग्रैंड लीग की टीम दिया हूँ। यहाँ पे दोनों टीम यूनिक है क्योंकि यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में सारे प्लेयर को ड्रॉप किया हूँ, जबकि सबसे ज़्यादा ऑलराउंडर सेक्शन को लोग फोकस कर रहे हैं और सारे प्लेयर का हायर सिलेक्शन जा रहा है, जबकि इसमें सिर्फ नाइब को रखा हूँ, इसमें बॉलिंग पे फोकस कर दिया हूँ, जबकि ये ग्राउंड काफ़ी बड़ा है, जबकि ये ग्राउंड काफ़ी बैटिंग के लिए सूट करता है, जबकि बैटिंग सेक्शन में कई सारे रिस्क लिया हूँ। लोग जो हैं बैटिंग के फेवर में जाएंगे, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा यूनिक करने के लिए बॉलिंग के फेवर में गया हूँ। और ये जो बताया हूँ कि तीन पिच हैं, तो पिच में बदलाव होता है, तो डेफिनेटली है कि कई सारे मैच हुए हैं यहाँ पे लो स्कोर सत्तर पे पूरी टीम भी ऑल आउट हो चुकी है, जबकि कई सारे दो सौ के अंदर भी मैच हुए हैं। तो अगर दो सौ प्लस भी, अगर दो सौ के करीब भी जाती है मैच, तो उस कंडीशन में बॉलिंग पे मैच आ जाएगा, तो ये टीम रैंक कर सकती है। जबकि बैटिंग से बैटिंग फेवर टीम की बात करें तो ये बैटिंग सपोर्ट पिच है, जिस तरह पिछले मैच में हुआ था और उसी तरह होते हैं मैच, तो फिर ये टीम आपकी काम कर सकती है, जिसमें कैप्टन वाइस कैप्टन यूनिक कर दिया हूँ, क्योंकि दोनों टीम से एक ही एक बॉलर लिया हूँ और दोनों लेफ्ट हैंडर बॉलर हैं और दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई किया हूँ। तो ये और ये दोनों ग्रैंड लीग की टीम है, जिसमें कई सारे रिस्क है। अगर रिस्क की बात करूँ तो जैसे रजीता है और आप ये कह सकते हो फारूकी है, नाइब है और करुणारत्ने हैं, तो इसमें तो उतना नहीं है, लेकिन इसमें भी देखोगे तो इसमें थोड़ा यूनिक है, वैसे ज़्यादा रिस्क नहीं है, लेकिन फिर भी कई सारे चेंजिंग हैं, बदलाव है टीम में। तो इस टीम से आप फिलहाल टीम ज्वाइन कर सकते हो। बाकी टेलीग्राम मेरा जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस के बाद आपको फाइनल ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम टेलीग्राम पे ही मिलेगा। तो ज्वाइन करने के बाद वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Okay, thank you.